पॉपुलर कार निर्माता कंपनी होंडा ने CES 2024 में अपनी होंडा शून्य सीरीज को पेश किया है। इस प्रोजेक्ट के तहत ऑटोमेकर ने ब्रांड की भविष्य की इलेक्ट्रिक कारों को शोकेस करते हुए दो कॉन्सेप्ट ईवी को दिखाया है। कंपनी ने इन्हें सैलून और स्पेस हब नाम दिया है। आइए इनके बारे में जान लेते हैं। होंडा शून्य सीरीज हुई पेश। जापानी ऑटो दिग्गज ने कहा है कि उसकी होंडा शून्य सीरीज की पहली इलेक्ट्रिक कार 2026 में लॉन्च की जाएगी। होंडा का दावा है कि उसका लक्ष्य 2040 तक वैश्विक स्तर पर अपनी सभी नई कारों की बैटरी और फ्यूल सेल इलेक्ट्रिक वाहनों में परिवर्तित करना है। कार निर्माता ने यह भी दावा किया कि होंडा शून्य सीरीज मॉडल उस रणनीति में महत्वपूर्ण भूमिका निभाएँगे। कब होगी लॉन्च? होंडा शून्य सीरीज के साथ ऑटोमेकर ने एक नया एच लोगो भी पेश किया है, जो शून्य सीरीज सहित ब्रांड की अगली पीढ़ी के इलेक्ट्रिक वाहनों में अपनी जगह बनाएगा। होंडा शून्य सीरीज लाइनअप का पहला मॉडल 2026 में वैश्विक स्तर पर लॉन्च होगा, जिसकी शुरुआत उत्तरी अमेरिका से होगी और फिर जापान, एशिया, यूरोप, अफ्रीका, मध्य पूर्व और दक्षिण अमेरिका में होगी। इसके भारत में लॉन्च को लेकर कोई आधिकारिक पुष्टि नहीं की गई है। कंपनी का फ्यूचर प्लान जापान में दूसरी सबसे बड़ी कार निर्माता होने के बावजूद होंडा यूरोप और अमेरिका के अपने प्रतिस्पर्धियों से पीछे रहकर इलेक्ट्रिक वाहन की बिक्री बढ़ाने में धीमी रही है। अब होंडा शून्य सीरीज के साथ इसका लक्ष्य बैटरी ऑपरेटेड कारों की ओर रुख करने में अपने वैश्विक प्रतिद्वंद्वियों के साथ बराबरी करना है। 2023 के पहले नौ महीनों में होंडा ने वैश्विक स्तर पर लगभग ग्यारह शून्य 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 बैटरी इलेक्ट्रिक वाहन बेचे, जो ऑटोमेकर की लगभग 2.8 मिलियन कारों की कुल वैश्विक बिक्री का शून्य दशमलव पाँच प्रतिशत से भी कम है। कार निर्माता का लक्ष्य अब 2030 तक हर साल वैश्विक स्तर पर 20 लाख इलेक्ट्रिक कारें बनाने और इस दशक के अंत तक 30 इलेक्ट्रिक कारें पेश करने की अपनी पूर्व घोषित योजना पर ध्यान केंद्रित करते हुए उस प्रयास को तेज करना है।